मस्कार दोस्तों अभी हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं स्लोका का वाइटनिंग क्रीम यह मौधी केर का है इससे पहले हमने एक वीडियो डाला हुआ है हनी का जो देश्ट इंडिया कंपनी का हनी है मैंगो फ्लावर का उसका हमने वीडियो डाला हुआ है आप देख हाँ दोस्तों यह क्रीम हमने लगा चुका है और मेरा परिवार का इस क्रीम का प्राइस हम आपको दिखा देते हैं कि दो सो सत्तर रुपया है और इंग्रीडेंस तो बहुत सा रहा है यह हम वीडियो में दिखा देए इसका क्रीम हम निकालते हैं अभी यह क्रीम हम लगभग एक डेड़ साल से लगा रहे हैं जब से हम लगा रहे हैं मेरा फेस तो इसे उतना ठीक नहीं है लेकिन फिर भी जब से लगा रहे हैं तब से मेरा फेस खोड़ा गलो कर गया है और चिकना हो गया है और मेरे परिवार का सब लगाता है सबका वैसे हाल ह सब का ठीक हो गया है तो हम सोचे कि आप लोग के लिए ये वीडियो बना के हम डाल दें कि आप लोग ये क्रिम के बारे में थोड़ा बहुत जान लें इसको यूज़ करना उच्छ करलेंगे हाँ दोस्तो इस क्रीम का दो दो तरगा क्रीम आता है इसमें एक आता है वाइटनिंग क्रीम और एक ठो आता है फैरनेस क्रीम तो हम मंगाए हैं वाइटनिंग क्रीम यही हमको सबसे अच्छा लगता है क्या कि इसमें दाग दब्भा भी मिड़ जाता है और चेहरा थोड़ा गलो कर जाता है और फैरनेस क्रीम हम एक ही बार लगाएं उससे अच्छा हमको यही लगा इसलिए हम चाहे कि इसी को हम आप लो होता है ठीक है ये क्रीम इसे त्रह कलर सका इस तरह मत्मेला कलर मत्मेला भी नहीं और साधा भी नहीं उसके बीक ड़कन लगा देते हैं हमको इसका बाकी सब तो अच्छा ही लगा इसका पैकेजिंग भी अच्छा इसका डिबा जो इसका फिनिसिंग भी अच्छा लगा यही सब देखके हम खरीदे थे सुरवात में लेकिन इसका क्रीम जो अंदर है वह हमको बहुत अच्छा लगा और फायदा हमको बहुत कर गया मेरा फेसमें बहुत सरा दागधबा था अभी तो हम अपना चेहरान नहीं दिखा पाएंगे size कि मेरे पास उतना सारा समान नहीं अपने दिखाने के लिए लेकिन जितना हम जाने वह सारा चीज हम बता दी हैं इसको भी खरिदना है खरिद सकते हैं 270 रुपया दाम है 50 एमिल का क्रीम है और यह सुलोका का क्रीम है कि मैं टारीस में जानकारी चाहिए होता है तो हम इसका इंग्रीटेंस करीम पर सोख कर देंगे आप बहुत सरह अपूर्णी के बारे में दिया हुआ इतना सारा पावर्णImp आई फ़ीदी नहीं हो जाएगा इसलिए हम इसका जो इंग्रेडेंस सेiksi में कर देंगे छी कि दोस्तों तो इसका दो소 कि्रिम आता है एक वाइटनिंग और एक फैरनेंस क्रीम और ऐकर फटो मिल जाता है तो फैरनेंस क्रीम का भी हम डाल जिसका दाग धब्बा और थोड़ा सा कलर मतलब काला है वह वाइटनिंग क्रिम यूज़ कर सकते हैं और जिसका कलर पहले से गोरा है दाग धब्बा नहीं उसको फिर चिकनाई या ग्लोइन चाहिए वह फैरनेस क्रिम यूज़ कर सकते हैं दोनों क्रिम अच्छा है लेकिन व दिखा भी हुआ है वाइटनिंग क्रीम किसके लिए है फोर डार्क एंड पिगमेंटेड स्कीन तो दोस्तों जो हम बताए वही चीज है तो आप डार्क स्कीन या जिसका दाग धबबा या फूंसी वगेरा है वो इसको यूज कर सकते हैं और मोटे तोर पर इसमें यूज किया दोस्तों आज के लिए इतना है इस वीडियो में मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार